हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। तो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे आप world war z को अपने computer पे, laptop पे, pc पे कैसे उसे download कर सकते हैं, कैसे उसे इंस्टॉल कर सकते हैं, यानी कि उसे बाय कैसे करें, परचेस कैसे करें। काफ़ी सारे लोग पूछते हैं कि भाई कोई फ्री तरीका नहीं है क्या, या फिर कोई कम पैसे में उसे हम खरीद सके। तो मैं आपको ऐसा भी तरीका बताने वाला हूँ जिससे आप पंद्रह दिन के लिए गेम को परचेस कर सकते हैं, वो भी मात्र पचास रुपये में। एंड इसके अलावा अगर आप इस गेम को परचेस करने का सोच ही रहे हैं, खेलने का प्लान बना ही रहे हैं, तो इससे पहले आप इस वाले वीडियो को जरूर देख लो। इस वीडियो में मैंने बताया कि कैसे आप इसे खेल सकते हैं। इस गेम को खरीदने से पहले इसके बारे में पूरा review दिया हूं और शॉर्ट में मैंने आपको कुछ tips एंड ट्रिक्स भी बताया इस गेम में क्या क्या कर सकते हैं शुरू में, जिससे हम गेम को जल्दी सीख पाएंगे। तो ये वीडियो होने वाला है download के ऊपर, तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन यार उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आ रहे हैं तो पहले तो वीडियो को लाइक कर दो और भी ऐसे अच्छे अच्छे इंफॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो। तो बिना टाइम वेस्ट किए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। और किसी भी गेम को इंस्टॉल करने से पहले हमें पता होना चाहिए उसका रिक्वायरमेंट क्या है। तो यहाँ पर देखिए, इसमें बोला जा रहा है विंडोज़ टेन का ऑपरेटिंग सिस्टम होना चाहिए, प्रोसेसर राइजन फाइव होना चाहिए, अगर आपके पास ए एम डी का है या इंटेल का है तो आई सेवन होना चाहिए। मेरे ख्याल से आई फाइव में भी चल जाएगा। तो आप कम ग्राफिक्स में चला के देख लीजिए, ऐसा नहीं यहाँ पर जो बोला जा रहा है ना ये एकदम स्मूथ गेमिंग के लिए बोला जा रहा है। आप ग्राफिक्स का मतलब टेन एट्टी पी में नाइन्टी एफ पी एस चलाए, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। आप कम एफ पी एस में भी खेलेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो इससे अगर कम है, राइजन थ्री है तो भी चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ग्राफिक्स थोड़ा कम रहेगा, बाकी चलेगा मस्त। और यहाँ पर एट जी बी रैम में भी चल जाएगा, मेरे पास सिक्सटीन जी बी है। और ग्राफिक्स कार्ड आप यहाँ पर देख सकते हैं। और स्टोरेज मेरे ख्याल से सत्तर जी बी चाहिए आपको, यहाँ पर पचास जी बी गलत दिखा रहा है। तो ये अच्छे परफॉर्मेंस के लिए दिखा रहा है, आप ऐसा मत समझिए कि इससे कम में नहीं चलेगा, सब चल जाता है। तो इसको download करने के लिए आपको मैं दो तरीके बताने वाला हूँ। पहले तरीके में आपको मैं बताऊंगा इसे परमानेंट आप कैसे परचेस कर सकते हैं, कितने रुपये में ले सकते हैं। और दूसरा, जो लोग बोलते हैं फ्री में कैसे ले, तो पचास रुपये में आप पंद्रह दिन को खेल सकते हैं, पंद्रह दिन के लिए ले सकते हैं इस गेम को। बाकी आप अलग और भी ऑफर जानना चाहते हैं तो वो भी इसमें पता चल जाएगा। तो पहले आपको मैं बताता हूँ कि इसे परमानेंट कैसे परचेस करें। तो इसके लिए आपको किसी भी माइक्रोसॉफ्ट ब्राउज़र में आ जाना है या कोई भी ब्राउज़र में आप चले जाना, वहाँ पर आपको सर्च करना है steam download फॉर pc और यहाँ पर आपको लिख देना है फॉर pc, बस आपको लिख देना है। एंड उसके बाद जो है ये download हो जाएगा। ये एक गेमिंग सॉफ्टवेयर है जहाँ पर मतलब गेमिंग एक स्टोर है जहाँ पर आ, सारे गेम्स आपको मिल जाएगा। जितने भी आप गेम जानते हैं computer के वो सब आपको यहाँ पर मिल जाएगा। यहाँ पर देखो ये download हो गया, कुछ दो चार एम बी का है। और उसके बाद आपको इसे ओपन फाइल में क्लिक करना है। ये पहले तो आपको परमिशन लेगा computer का इंस्टॉल करने का। अभी मेरे पास ऑलरेडी है तो मैं आपको प्रोसेस बता रहा हूँ, बहुत आसान है, आप ध्यान से समझो। आपको बस कंटिन्यू करते जाना है और उसके बाद ये करीबन एक जी बी लेगा पूरा इंस्टॉल होने में, अपडेट होने में, कंप्लीटली इंस्टॉल हो जाएगा। उसके बाद आप इसे ओपन करना। तो मेरे में ओपन है, अभी ये अकाउंट क्रिएट हो चुका है। मैं आपको बताता हूँ अकाउंट क्रिएट कैसे करना है। तो देखो यहाँ पर भी ना शुरू में आपको जीमेल आईडी के जरिए अकाउंट क्रिएट करने का ऑप्शन आएगा जब इसे ओपन करोगे तो, लेकिन एप्लीकेशन के जरिए आपको अकाउंट क्रिएट नहीं करना है, उसमें काफ़ी प्रॉब्लम होता है। आपको आ जाना है स्टीम के वेबसाइट में, जैसे कि मैं यहाँ पर लिखता हूँ Steam login, Steam account create लिखते हैं, अकाउंट क्रिएट, ये देखो। और उसके बाद मैं इसमें चला गया इसके वेबसाइट में। यहाँ पर आपको सिंपली एक अकाउंट क्रिएट कर लेना है। इसके लिए आपको कोई सा भी एक ईमेल एड्रेस डालना है, जो भी आपके पास ईमेल एड्रेस है। तो यहाँ पर अभी मैंने एक ईमेल एड्रेस डाल दिया है और उसके बाद मैं कंटिन्यू करता हूँ। फिर बोला जा रहा है कि इस ईमेल एड्रेस पे एक नोटिफिकेशन गया है जिसमें आपको ओके करना है। जैसे मैंने अपने जीमेल को ओपन किया, वहाँ पर एक मैसेज आया था जिसमें वेरीफाई करने के लिए बोला जा रहा था, उसमें मैंने क्लिक किया। फिर यहाँ पर देख सकते हैं स्टीम अकाउंट नेम एंटर करने का ऑप्शन आ गया है, जहाँ पर आपको अपने स्टीम का एक नेम डाल देना है, छोटा सा कुछ भी डाल दीजिएगा और उसको हमेशा याद रखना, क्योंकि जब एप्लीकेशन में लॉगिन करोगे तो स्टीम नेम के जरिए ही वो लॉगिन होता है। और उसके बाद मतलब ये यूज़र नेम जैसा है, उसके बाद आपको पासवर्ड डालना है, यहाँ पर कंफर्म करना है और डन करके अपना आईडी पासवर्ड बनाना है। और डायरेक्ट यहाँ पर आप स्टीम में अपना जो अकाउंट है उसको आप सिंपली लॉगिन करके ओपन कर लीजिएगा। तो मैं आपको प्रोसेस बता चुका हूँ, बहुत आसान तरीका है, ऐसे ही आपको करना है। अब उसके बाद देखिए आपको आ जाना है स्टोर पे। स्टोर पे आने के बाद यहाँ पर आपको लिख देना है world war Z. देखो यार स्टीम में अकाउंट तो बनाना पड़ता है, बिना अकाउंट का आप कोई गेम परचेस नहीं कर सकते हैं, वो आपको ही पता होगा। और ये मैंने लिख दिया world war Z. अभी देखो ये डेढ़ हज़ार का दिखा रहा है। एक्चुअली ये जो गेम है ये सात सौ पाँच सौ में मिल जाता है, सात सौ करीब इसका डिस्काउंट में प्राइस चलता है। आप यहाँ पर इसके रेटिंग को मत देखना, ये बहुत ही ज़बरदस्त गेम है, मैं खेल चुका हूँ। मतलब अभी तक के जितने भी गेम्स खेला हूँ ना उसमें जी टी ए, ये गेम और फॉर्जा, ये मेरे को सबसे बेस्ट लगे हैं। ये बहुत ही ज़बरदस्त गेम है यार, मतलब मज़ा आ जाता है। इस गेम के बारे में जानने के लिए मैं फिर से आपको कहूँगा, ये जो रिव्यू वाला वीडियो मैंने बनाया है इसको देख लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा। बहुत ही बढ़िया से मैंने रिव्यू किया हुआ है इस गेम का और ज़बरदस्त गेम है, आपको ऐसा गेम मिस नहीं करना चाहिए। तो ये गेम डिस्काउंट में करीब सात सौ पड़ जाएगा, जब डिस्काउंट आएगा स्टीम में आपको चेक करते रहना पड़ेगा। सेल वेल यहाँ पर चलती रहती है, आप यूट्यूब पर पता कर सकते हैं। और अभी तो ये इतना ही मिल रहा है, तो आपको एड टू कार्ट पे क्लिक करना है और उसके बाद कंटिन्यू शॉपिंग। जैसे आप इसको एड टू कार्ट में क्लिक करेंगे फिर इन कार्ट दिखाएगा, आपको इसमें क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद कंटिन्यू पेमेंट करना है। अब यहाँ पर आपको पेमेंट डालना पड़ेगा, तो पेमेंट का काफ़ी सारा तरीका है। जैसे आपके पास डेबिट कार्ड है तो डेबिट कार्ड रुपए डेबिट कार्ड मतलब कि एटीएम कार्ड, अगर आपके पास वो है तो उसमें वीज़ा या मास्टर कार्ड होना चाहिए, रुपए वाला डेबिट कार्ड काम नहीं करने वाला। और यहाँ पर डेबिट कार्ड, एटीएम कार्ड, हाँ यही है। नेट बैंकिंग काफ़ी कम लोगों के पास होता है, तो आपको डेबिट कार्ड चाहिए या क्रेडिट कार्ड चाहिए, बाकी नेट बैंकिंग काफ़ी मुश्किल होता है। और उसके अलावा तो यहाँ पर यूपीआई का कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा है। तो मैं यहाँ पर अभी डेबिट कार्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद आपको अपना बिलिंग इन्फॉर्मेशन देना है, मतलब अपना पहला नाम डालना है, जैसे मेरा नाम छवि है, उसके बाद अपना कॉस्ट डाल देना। फिर किस सिटी में रहते हैं, मतलब आपको अपने शहर का नाम डालना है, किस ज़िले में आप आते हैं। एंड उसके बाद आपको यहाँ पर स्टेट सेलेक्ट कर देना है, छत्तीसगढ़, जैसे कि मैंने अभी सेलेक्ट किया। और पोस्टल कोड, तो आपको सर्च करना है अपने ज़िले का पोस्टल कोड क्या है, what is my postal code या pin code in my city. आपको in Bilaspur city, in Raipur city, जहाँ भी आप रहते हैं उस सिटी का नाम गूगल में सर्च करना और बिलिंग एड्रेस आपको डाल देना है, वही अपना ज़िले का नाम और राज्य का नाम, बस इतना ही करना है। कंटिन्यू करना है। फिर उसके बाद कार्ड से कैसे पेमेंट करना है ये आपको पता होना चाहिए। अगर नहीं पता है तो आप यूट्यूब में कोई वीडियो देखें कैसे डेबिट कार्ड से पेमेंट करते हैं, उसके बाद यहाँ से आप इजीली परचेस कर पाएंगे। देखो यार, मेरे पास पहले से गेम है, मैं यहाँ से परचेस वर्चेस फिर से नहीं करने वाला, आप समझ सकते हो भाई, मैं सब चीज़ आपको बता रहा हूँ, लेकिन यहाँ से परचेस मैं नहीं कर सकता। तो अगर आप परमानेंट खरीदना चाहते हैं तो यहीं से आपको खरीदना है। और उसके बाद गेम को इंस्टॉल करने का ऑप्शन आएगा, करीबन साठ जी बी के आसपास है ये गेम। तो अब मैं आपको बताने वाला हूँ इंस्टॉल करने का दूसरा तरीका, जिससे आप बहुत ही कम पैसे में या फिर आप समझ सकते हैं फ्री में उसे कैसे download कर सकते हैं, यानी कि मात्र पचास रुपये में कैसे world war z को इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके लिए आपको माइक्रोसॉफ्ट स्टोर को ओपन करना है, ये मैंने ओपन कर लिया। और फिर यहाँ पर आपको सर्च करना होगा गेम पास, और गेम पास जैसे ही आप सर्च करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर दो तीन ऑप्शन मिल जाएगा। आपको पचास रुपये वाले गेम पास के ऊपर क्लिक करना है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर्टीन डेज़ के लिए आप गेम पास को जैसे ही परचेस करेंगे, नीचे में जो जो आपको गेम्स यहाँ पर मिल रहा है टॉप का, वो सब आप यहाँ से खेल सकते हैं चौदह दिन के लिए। और भी काफ़ी सारे ऑफर ऑफर इसमें मिल जाएगा, अलग अलग दिन के लिए अलग अलग प्राइस वाला। तो आपको यहाँ पर देख लेना है कौन कौन सा और गेम है। बाकी world war z इसमें इंक्लूडेड है, ठीक है। तो यही से मैंने world war z को इंस्टॉल किया है। तो देखो यार, इसको इंस्टॉल करने में अलग पेमेंट वेमेंट करना पड़ता है, इसमें यूपीआई का फंक्शन है। तो अगर आपको परचेस करना है इसको, तो इसके लिए एक डेडिकेटेड मैं वीडियो बना चुका हूँ कि गेम पास को कैसे परचेस करें, क्योंकि गेम पास को परचेस करने के लिए आपको अलग प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा। तो ये वाला जो वीडियो है इसको देखना पड़ेगा भाई, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। गेम पास को अलग से परचेस करना पड़ता है, फिर उसके बाद आप world war z को इंस्टॉल कर पाएंगे। तो अभी आपको मैं दिखाता हूँ कि मैंने परचेस कर लिया world war z को गेम पास में, तो वो कैसा दिखाई दे रहा है। तो ये देखिए, मैंने गेम पास परचेस कर लिया, तो मैंने इसका ऑप्शन आ रहा है। पहले यहाँ पर पचास रुपये का दिखा रहा था, अभी मैं यहाँ पर टॉप गेम पास गेम्स में सेलेक्ट कर लेता हूँ। और उसके बाद हम थोड़ा सा नीचे आते हैं, यहाँ पर आपको मिल जाएगा world war z, और ये सब इंक्लूडेड दिखा रहा है, किसी भी को इंस्टॉल कर सकते हो भाई, बड़े से बड़े गेम्स हैं यहाँ पर। और ये देखो, ये प्ले का ऑप्शन आ रहा है, मैंने इसे पहले से इंस्टॉल कर रखा है। देखो अभी मैं दिखा देता हूँ world war z, ये देखो मेरे पास world war z install है। मैं इसे चालू करूँगा तो चालू हो भी जाएगा, आपको दिखा देते हैं भाई चालू करके। तो इस तरीके से आप download कर पाएंगे, इसे परचेस कर सकते हैं, download इंस्टॉल कर सकते हैं पचास रुपये में, या आप समझ सकते हो भाई फ्री ही है एक प्रकार से। मेरे ख्याल से तो गेम पास से आपको परचेस करना चाहिए, पंद्रह दिन कम नहीं होता।
और ये था आज का वीडियो जिस जिसमें मैंने आपको बता दिया कि कैसे परचेस करें। बाकी आपको अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और भी ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.